हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज मैं जंगल में आया था तो एक मैं आपको पेड़ दिखा रहा हूँ, जो बहुत ही ख़तरनाक पेड़ होता है, जहरीला पेड़ होता है एक तरह से कहा जाए तो। अगर इसके पत्ते से आप टच हो जाएंगे या इसका पत्ता से आप रगड़ खा जाएंगे या इसका एक फल होता है, इस पेड़ का नाम है भेलवा। ये जंगल में पाया जाता है और इसका पत्ता चौड़ा चौड़ा बड़ा बड़ा होता है। और इसका फल मैं आपको एक फल नज़दीक में है जिसको मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ। ये चिरौंदी होता है, उससे लगा हुआ फल होता है। जब पकता है तो ये पीला पीला हो जाता है ना, लाल पीला टाइप से। और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और मीठा लगता है। मैं भी क्योंकि खाया हूँ इसलिए मेरे को पता है।
गाँव में रखने के लिए
और एक मेरे मित्र हैं जो आपको अच्छे से इस भेलवा के बारे में बताएंगे, तो बताइए भाई साहब।
क्या है, ये भेलवा है, बहुत अच्छा है। अभी हरा दिख रहा है, पीला हो जाता है, उसके बाद इसको घाम में जितना रखेंगे उतना अच्छा लगेगा खाने के लिए, टेस्टी है एकदम।
अच्छा।
फर्स्ट क्लास लगेगा।
हाँ।
सूखने के बाद अभी कच्चा है, पीला हो गए, उसके बाद बहुत अच्छा लगेगा, पेट भर खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा, ताकत बहुत ज़्यादा मिलेगा, एकदम हरा रहता है पेड़।
हम्म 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 हाँ। हम्म। लेकिन मैं सुना हूँ कि कई लोगों को सूट नहीं करता है।
और हाँ, वो सच है बात, जो कई लोगों को सूट नहीं करता है, अच्छा नहीं लगता है।
हाँ। इसको खा खा जाने से मतलब खुजली हो जाता है, चाहे कोई, मैं तो सुना हूँ कि इसका हवा भी कोई छोड़ दे अगर खा के तो उससे भी हो जाता है, ऐसा मैं सुना हूँ, ऐसा ऐसा इसका जहर होता है, है ना।
अब ऐसा हो जाता है, हो जाता है और
ये देखिए भाई साहब छू रहे हैं, शायद इनको कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, है ना।
नहीं होता है। हाँ
ये ताकतवर इनका शरीर है, जंगली मतलब जंगल का कांदा खा खा के इनका शरीर एकदम मजबूती के साथ है और कुछ नहीं होता है इनको।
हाँ कुछ नहीं होता है।
इनकी मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता कहा जाए तो बहुत ही ताकतवर है, मजबूत आप बनाए हुए हैं।
हम्म कहा जाए हाँ हाँ
तो हम लोग भी आज इनके साथ आए हैं कि भाई इनके जैसा ही शरीर हमारा भी हो और ताकि किसी भी रोग से हम लड़ सकें।
हाँ
इसलिए तो जंगल में मैं आया तो मैं देखा, मेरे को पता था इसके बारे में, तो अचानक दिखा तो मैंने सोचा कि इसके बारे में और भी लोगों को बताना ज़रूरी है, क्योंकि कई बार आप जंगल में जाएंगे तो जंगल आयुर्वेद का खदान है, है ना।
हाँ हाँ हम्म
ये भी कोई ना कोई आयुर्वेद ही होगा और इसके बारे में अभी मेरे को ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन मैं भी एक बार इसको आया था तो खाया था तो मेरे को भी घाव वगैरह हो गए थे, है ना।
हाँ
तो इसको बहुत सारे उपाय हैं जिस विधि से इसको ठीक किया जाता है, है ना।
टोना पांगुर में प्रयास करे जाता है
हम्म तो बहुत सारा इसका है।
हाँ
तो जब भी जाएं तो ऐसे अगर आपको फल दिखे, ये तो अभी हरे हैं, अभी आप देख सकते हैं काजू की तरह ये पत्ते होते हैं, सेम टू सेम काजू की तरह पत्ते, और काजू की तरह फल भी हैं, काजू की तरह ही फल लगे हुए हैं।
हरे हैं एकदम काजू की तरह एकदम एकदम काजू की तरह। हाँ
लेकिन ये काजू नहीं है दोस्तों, ये भेलवा है, भेलवा बहुत ही खतरनाक होता है।
हाँ
तो बिल्कुल मेरे द्वारा ये बताई गई जानकारी आपको अच्छा लगा होगा और मैं चाहता हूँ कि मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आप शानदार वीडियो देखते रहने के लिए, इसी तरह के प्रकृति से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रजनों में शेयर करें और अगर आपको कोई नया जानकारी चाहिए तो कमेंट करें ताकि मैं आपके कमेंट का जवाब दे सकूं। Thank you, धन्यवाद।